गटाते हैं वो केवल पर्यटन के लिए जाते लोग या फिर अपने घरों को जाते लोग उन लोगों के लिए नहीं बलके अर्थववस्था के लिए एक बहुत आवश्चक चीज हो जाती है और सामरिक और आर्थिक दोनों ताकत का जो यहां पर एक तरह से एक्जिबिट सुगमता बढ़ जाएगी दिल्ली से जो जुडाओ है दिल्ली अगर पहुँचना है तो केवल आप ट्रेनों पर नहीं अब निर्भर रहेंगे या फिर जो लोग जा सकते हैं हवाई यात्रा कर सकते हैं वो केवल विमानों पर नहीं रहेंगे बलकि वो सड़क के रास्ते भी इस दूरी को पूरी कर सकते हैं हक्यूलीस विमान के लैंड करने के समय की वो तस्वीर है जो गौरव अभी अभी कह रहे थे कि जब वो टायर जमीन पर रुखता है आकर और पीछे जो एक गुबार सा उठता है तो आप जब उसकी लैंडिंग की वो तस्वीर देखिए तो आपको वो जुकता हुआ टायर और पीछे उठता हुआ गुबार इसी तस्वीर में ये देखिए ये घजब की तस्वीर होती है उस समय एक प्लेन के अंदर और जैसा हम आपको बता रहे हैं ये प्लेन कोई ऐसा नहीं है कि कोई आलिशान प्लेन है कि इसमें एक हवाई जहाज की सभी सहूलियते हैं बहुत मामूली चीज़ें होती हैं कोई गदेदार कुरसियां वहाँ पर नहीं होती है बेंच लकडी इस सब का इस्तिमाल किया जाता है और उसमें किसी एशो आराम के साथ आप नहीं लैंड करते हैं हमारे सेनिकों के लिए है जो युद में उ जामान लोड कर दिया जाता है और आपको युद्भूमी में पहुंचा दिया जाता है हाला कि अपनी रक्षा करने में ये विमान सक्षम हैं फ्लेर्स चाफ्स इस तरह केस में उपकरन है कि अगर इस पर मिसाईल दागी जाए तो बहुत तेजी से इसके अंदर से आग के ग भारत माता की जोने धर्ती पर हनुमान जी काल नेमी के वद किये रहे कुद्धर्ती के लोगन के हम पाव लागित है 1857 के लड़ाई मां यांके लोग अंग्रे जन का छठी काई दूदियाद देवाई देह रहे या धर्ती के कनकन मां स्वतंत्रता संग्राम के खुश्बूबा कोईरी पूर के युद्ध या धर्ती के कनकन मां स्वतंत्रता संग्राम के खुश्बूबा कोईरी पूर के युद्ध भला क्या भुलाई सकत है आज यह पावन धर्ती का पुरवांचल एस्प्रेस भेक है सौगात मिलत्वा जैके आप सब बहुत दिन से अगोरत रहीं आप सबही का बहुत बहुत बदाई उत्तर प्रदेश की राजपाल श्रीमती आनंदिवेन पतेल जी यूपी के ओजस्वी तेजस्वी और कर्मयोगी मुख्यमंत्री योगी आजित्यनाज्जी यूपी बाजपा अध्यक्ष श्री स्वतंत्र देव जी यूपी सरकार में मंत्री शी जय प्रताप सी जी शी धर्मवीर प्रजापती जी सौंसद में मेरी साथी बहन मेन का गांधी जी अन्य जन प्रतिनी जी गांद और मेरे प्यारे भाई और बहनों पूरी दुनिया में जीस यूपी के सामर्थ पर यूपी के लोगों के सामर्थ पर जराबी संदे हो वो आज यहां सुल्तानपुर में आकर यूपी का सामर्थ देख सकता है तीन चार साल पहले जहां सिर्फ जमीन थी अब वहां से होकर इतना आधुनिक एक्सप्रेश वे गुजर रहा है जब तीन साल पहले मैंने पुरवांचल एक्सप्रेश वे का सिलान्यात किया था तो ये नहीं सोचा था कि एक दिन उसी एक्सप्रेश वे पर विमान से मैं खुद उत्रूंगा ये एक्सप्रेश वे उत्तर प्रदेश को तेज गती से बहतर भविश्य की और ले जाएगा ये एक्सप्रेश वे यूपी के विकास का एक्सप्रेश वे है ये एक्सप्रेश वे यूपी की प्रगति का एक्सप्रेश वे है ये एक्सप्रेश वे नए यूपी के निर्मान का एक्सप्रेश वे है ये एक्सप्रेश वे यूपी की मजबुत होती अर्थ दवस्ता का एक्सप्रेश वे है ये एक्सप्रेस वे यूपी में आदुनिक होती सुवीदाओं का प्रतिभीम्ब है ये एक्सप्रेस वे यूपी की द्रड इच्छा सकती का पूनित प्रगटी करन है ये एक्सप्रेस वे यूपी में संकल्पों की सिद्धी का जीता जागता प्रमाण है ये यूपी की शान है ये यूपी का कमाल है मैं आज पुर्वान चल एक्सप्रेस वे को उत्तरपदेश के लोगों को समर्पित करते हुए अपने आप में धन्य मैसूस कर रहा है साथियों देश का संपुन विकास करने के लिए देश का संतुलित विकास भी उतना ही आवश्यक है कुछ क्षेत्र विकास की दोड में आगे चले जाएं और कुछ क्षेत्र दसकों पीछे रह जाएं ये असमानता किसी भी देश के लिए ठीक नहीं है भारत में भी जो हमारा पूर्वी हिस्सा रहा है ये पुर्वी भारत नौर्थिश के राज्य विकास की इतनी संभावना होने के बावजोर इन खेत्रों को देश में हो रहे विकास का उतना लाब नहीं मिला जितना मिलना चाहिए था उत्तरपदेश में भी जिस तरह की राजनीती हुई जिस तरह से लंबे समय तक सरकारे चली उन्होंने यूपी के संपुर्ण विकास यूपी का सर्मांगिन विकास इस पर ध्यान ही नहीं दिया यूपी का एक छेत्र तो माफियाबाद और यहां के नागरिकों को गरीबी के हवाले कर दिया गया था मुझे खुशी है कि आज यही खेत्र विकास का एक नया अध्याय लिख रहा है मैं यूपी के उर्जावान कर्मयोगी योगी मुख्यमंत्री योगी आधित्यनाज जी और उनकी टीम और यूपी के लोगों को पुरवाइंचल एक्सप्रेस की बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं हमारे जिन किसान बेहनों की भूमी इसमें लगी है जिन स्रमिकों का उनका भी मैं बहुत बहुत अभिनंदन करता हूं भाई और बहनों जितनी जरूरी देश की समर्दी है उतनी ही आवश्यक देश की सुरक्षा भी है यहां थोड़ी देर में हम देखने वाले हैं कि कैसे अब इमर्जन्ची की स्थीटी में पुर्वान चल एक्प्रेस बे हमारी बायू सेना के लिए एक और ताकत बन गया है अब से कुछी देर में पुर्वान चल एक्प्रेस बेपर हमारे फाइटर प्लेन अपनी लेंडिंग करेंगे इन विमानों की गर्जना उन लोगों के लिए भी होगी जिनोंने देश में डिफेंस इंफ्रासेक्टर को दसों को तक नजर अंदाज किया साथियों उत्तर पदेश की उपजाओ भुमी यहां के लोगों का परिश्रम यहां के लोगों का कोशल अभुद पुर्वा है और मैं किताब में पैड़ करके नहीं बोल रहा हूं उत्तर पदेश के MP के नाते यहां के लोगों से न मेरा जो रिस्ता बना है नाता बना है उस मैं से मैंने जो देखा है पाया है उसको बोल रहा हूं कि यहां के इतने बड़े ख्षेत्र को गंगा जी और अन्य नदियों का अशिरवाद मिला हुआ है लेकिन यहां साथ आठ साल पहले जो स्थिती थी उसे देखकर मुझे हैरानी होती थी कि आखिर यूपी के ओ यूपी को कुछ लोग किस बात की सजा दे रहे हैं इसलिए दोहजार चौदा में जब आप सबने उत्तर प्रजेश दे देश ने मुझे हमारे इस महान भारत भूमी की सेवा का आउसर दिया तो मैंने यूपी के विकास को यहां के एंपी के नाते प्रधान सेवक के नाते मेरा कर्तब बनता था मैंने उसकी बारीकियों में जाना शुरू किया मैंने बहुत सारे प्रयास उपी के लिए सुरू करवाए गरीबों को पक्के घर मिले गरीबों के घर में सौचा लए हो महिलाओं को खुले में सौच के लिए बाहर ना जाना पड़े सब के घर में बिजली हो ऐसे कितने ही काम थे जो यहां किये जाने जरूरी थे लेकिन मुझे बहुत पीड़ा है कि तब यूपी में जो सरकार थी उसने मेरा साथ नहीं दिया इतना ही नहीं सारवजनी ग्रूप से मेरे बगल में खड़े रहने भी भी कि उनको पताने बोट बैंक नाराज होने का डर लगता था में एंपी के रुप में आता था तो हवाई अड़े पर स्वागत करके पताने खो जाते थे उनको इतनी शरम आती थी इतनी शरम आती थी क्योंकि काम का हिसाब देने के लिए उनके पास खुष कुष खाई नहीं मुझे मालूम था कि जिस तरह तब की सरकार ने योगी जी के आने से पहले वाली सरकार ने यूपी के लोगों के साथ ना इंसाभी की जिस तरह उन सरकारों ने विकास में बेदबाव किया जिस तरह सिर्फ अपने परिवार का हित साधा यूपी के लोग कि ऐसा करने वालों को हमेशा हमेशा के लिए यूपी के विकास के राष्टे से हटा देंगे और 2017 में आपने तो ये करके दिखाया है आपने प्रचंद बहुमत दे कर योगी जी को और मोदी जी को दोनों को साथ मिल करके अपनी सेवा का आपने मोका दिया और आज यूपी में हो रहे विकास कारियों को देखकर मैं कह सकता हूँ इस छेत्र का यूपी का भाग्या बदलना शुरू हो गया है और तेज गती से आगे बदलने वाला भी है कौन भूल सकता है कि पहले यूपी में कितनी बिजली कटवती होती थी याद है ना कितनी बिजली कटवती होती थी कौन भूल सकता है कि यूपी में कानून व्यवस्ता की क्या हालत थी कौन भूल सकता है कि यूपी में मेडिकल सुभिदाओं की क्या स्तिती थी यूपी में तो हालत ऐसे बना दिये गए थे कि यहां सडकों पर राह नहीं होती थी राह जनी होती थी अब राह जनी करने वाले जेल में हैं और राह जनी नहीं गाओं गाओं नई राह बन रही है नई सडके बन रही है बीते साड़े चार वर्षों में यूपी में चाहे पूरब हो या पस्चेम हजारों गाओं को नई सडकों से जोडा गया है हजारों किलोमिटर नई सडके बनाई गई है अब आप सभी के सयोग से उत्रपदेश सरकार की सक्रिय भागिदारी से यूपी के विकास का सपना अब साकार होता दिख रहा है आज यूपी में नए मेडिकल कॉलेज बन रहे हैं एम्स बन रहे हैं आदूनिक सिक्षा संस्थान बन रहे हैं कुछ हपते पहले ही कुशी नगर में अंतर रास्तिय हवाई अड्डे का लोकारपन किया और आज मुझे पुरवान चल एक्सप्रेस वे आपको सौपने का सौभाग्य मिला है भाई और बहनों इस एक्सप्रेस वे का लाब गरीब को भी होगा और मद्यम्बर को भी किसान की इससे मदद होगी और व्यापारी के लिए भी सुविदा होगी इसका लाब स्रमिक को भी होगा और उद्यमिक को भी हो यानि दलीब बंचीर पिछडे किसान युवा मद्यम्बर हर व्यक्ति को इसका फाइदा होगा निर्मान के दौरान भी इतने हजारों साथियों को रोजगार दिया और अब शुरू होने के बाद भी ये लाखो नए रोजगार के निर्मान का माध्यम बनेगा साथियों ये भी एक सच्चाई थी कि यूपी जैसा विशाल प्रदेश में पहले एक सहर दूसरे सहर से कापी हद तक कटा हुआ था अलग-अलग हिस्चों में लोग जाते तो थे काम है रिष्टेदारी है लेकिन एक दूसरे सहरों में अच्छी कनेक्टिविटी ना होने की वज़े से परेशान रहते थे पूरप के लोगों के लिए लखनव पुहतना भी महा भारत जितने जैसा होता था पिछले मुख्यमंत्रियों के लिए विकास वहीं तक सिमित था जहां उनका परिवार था उनके आग घर था लेकिन आज जितनी पस्चीम का सम्मान है उतनी ही पुरवान चल के लिए भी प्रात्विक्ता है पुरवान चल एक्सप्रेस वे आज यूपी की इस खाई को पाट रहा है यूपी को आपस में जोड रहा है इस एक्सप्रेस वे के बनने से अबद पुरवान चल के साथ साथ बिहार के लोगों को भी लाब होगा दिल्ली से बिहार आना जाना भी अब और आसान हो जाएगा और मैं आपका ध्यान एक और बात की तरफ दिलाना चाहता हूँ तिन सो चालिस किलोमेटर के पुरवान चल एक्सप्रेस वे की विशेष्ता सिर्फ यही नहीं है कि यह लखनव, बाराबंकी, अमेठी, सुल्तानपूर, अयोध्या, अम्बेड करनगर, मउ, आजमगर और गाजीपूर को जोडेगा इसकी विशेष्ता यह है कि एक्सप्रेस वे लखनव से उन शहरों को जोडेगा जिन में विकास की असीम आकांग्शा है, जहां विकास की बहुत बड़ी संभावना है इस पर आज यूपी सरकार योगी जी के नेत्रुत्व में बाइस हजार करोड रुपे से जादा बले खर्च किये हो लेकिन भविश्वे एक्सप्रेस वे लाखों करोड के उद्योगों को यहां लाने का माध्यम बनेगा मुझे अंदाजा नहीं है कि मिडिया के जो साथी यहां है उनका ध्यान इस और गया है कि नहीं कि आज यूपी में जिन नए एक्सप्रेस वे पर काम हो रहा है वो किस तरह शहरों को जोडने वाले हैं करीब 300 किलोमिटर का बुंदेल खर्ण एक्सप्रेस वे किन शहरों को जोड़ेगा चित्रकूट, बांदा हमिरपूर, महोवा, जालोन, ओरईया और इटावा 90 किलोमिटर का गोरकपूर लिंग एक्सप्रेस वे कितने सहरों को जोड़ेगा गोरकपूर, आमबेडकर नगर, संत कबीर नगर और आजमगर करीब 600 किलोमिटर का गंगा एक्सप्रेस वे किन सहरों को जोड़ेगा मेरट, हापूर, बुलन सहर, अम्रोहा, संभल, बदायू, साजहापूर, हरदोय, उन्नाव, रायबरेली, प्रतापगड और प्रयागराज अब यह भी सोचिए, इतने सारे छोटे-छोटे शेहरों को भी, अब मुझे पताएं, इन में से कितने सहर बड़े मेट्रों सिटी माने जाते हैं, इन में से कितने सहर राज के दूसरों सहरों के अच्छी तरह कनेक्टेट रहे हैं, यूपी के लोग इन सवालों का जवाब जानते भी हैं, और यूपी के लोग इन बातों को समझते भी हैं, इस तरह का काम, यूपी में आजादी के बाद, पहली बार हो रहा है, पहली बार उत्तर प्रेट की आकांचाओं के प्रतीक, इन शहरों में आदुनिक कनेक्टिविटी को इतनी प्रात्विक्ता दी गई है, और भाईयों और बहनों, आप भी ये जानते हैं, कि जहां अच्छी सड़क पहुंती है, अच्छे हाइवेज पहुंते हैं, वहां विकास की गती बढ़ जाती है, रोजगार निर्मान और तेजी से होता है, साथियों, उत्तर प्रदेश के और द्योगी विकास के लिए, बहतरीन कनेक्टिविटी जरूरी है, यूपी के कौने कौने को जोड़ा जाना जरूरी है, मुझे खुशी है कि आज योगी जी की सरकार बिना भेदबाव, कोई परिवारवाद नहीं, कोई जातिवाद नहीं, कोई खेत्रवाद नहीं, सबका साथ सबका अविकास इस मंतर को लेकर के काम में जुटी है, जैसे जैसे यूपी में एक्सप्रेस वे तयार होते जा रहे हैं, वैसे वैसे यहाँ इंडस्रियल कोरिडोर का काम भी शुरू होता जा रहा है, पुर्वान चल एक्सप्रेस वे की इस गिर्थ, बहुत जल्द नए उद्योग लगने शुरू हो जाएंगे, इसके लिए 21 जग़ों को भी चिन्नित भी किया जा चुका है, आने वाले दिनों में इन एक्सप्रेस वे किनारे, जो शहर बसे हैं, उन शहरों में, फूर्ड प्रोसेशिंग दूद से जुड़े उत्पाद, कोल स्टोरेज, बंडारा, इन से जुड़ी गतिविद्या, तेजी से बढ़ने वाली है, फल, सब्जी, अनाज, पशुपालान और खेती से जुड़े दूसरे उत्पाद, या फिर फार्मा, इलेक्ट्रिकाल, टेक्स्टाइल, हैंलूम, मेटल, फरनिचार, पैट्टो केमिकल सेक्टर से जुड़े उत्योग, इन सभी को, यूपी में बनने वाले नए एक्स्प्रेस में, नई उर्जा देने वाले हैं, नए आकर्षन के केंद्र बनने वाले हैं, साथियों, इन उद्योगों के लिए, जरूरी मेन पावर तैयार करने के लिए भी, काम शुरू कर दिया गया है, इन सहरों में, ITI, दूसरे एजुकेशन, और ट्रेनिंग इंस्टिटूट, मेडिकल इंस्टिटूट्स, ऐसे समस्तान भी स्थापित किये जाएंगे, यानि खेत हो या उद्योग, यूपी के युवाओं के लिए, रोजगार के अनेक विकल्प, आने वाले समय में हाँ बनने वाले हैं, यूपी में बन रहा डिपेंस कोरिडोर भी, यहां रोजगार के नए अउसर लाने वाला है, मुझे विश्वास है, यूपी में हो रहे इंफ्रास्ट्रेक्टर के ये काम, आने वाले समय में, यहां की अर्थ ववस्ता को नई उंचाई देंगे, भाई और बेहनों, एक व्यक्ति गर भी मनाता है, तो पहले रास्तों की चिन्ता करता है, मिट्टी की जाँच करता है, दूसरे पहलूँओं पर विचार करता है, लेकिन यूपी में हमने लंबा दोर ऐसी सरकारों का देखा है, जिनोंने कनेक्टिविटी की चिन्ता किये बिना ही, अउध्योगी करण के बड़े-बड़े बयान दिये सपने दिखाए, परणाम ये हुआ कि जरूरी सुविदाओं के अभाव में, यहां लगे अनेक कारखानों में ताले लग गए, इन परिस्थितियों में ये भी दुर्बा कि रहा कि दिल्ली और लखलव दोनों ही स्थानों पर, चाहे लखलव हो या दिल्ली, दोनों ही स्थानों पर परिवार वादियों का ही दबदबा रहा, सालों साल तक परिवार वादियों की यही पांटनर्शिप, यूपी की आकांग्षाओं को कुचलती रही, बरबाद करती रही, भाईयों बहनों, सुल्तानपुर के सपूत, और मैं बड़ी गंबीरता से कहना चाहता हूँ, सुल्तानपुर के सपूत, स्रीपती मिस्राजी के साथ भी तो यही हुआ था, जिनका जमिनी अनुभाव और कर्मशिल्ता ही पुझी थी, परिवार के दरवारियों ने उनको अपमानित किया, ऐसे कर्मयोगियों का अपमान, यूपी के लोग कभी नहीं भुला सकते, आज यूपी में दबल इंजिन के सरकार, यूपी के सामान ने जन को अपना परिवार मान कर काम कर रही है, यहाँ जो कारखाने लगे हैं, जो मिले हैं, उनको बहतर तरीके से चलाने के साथ साथ, नए निवेश, नए कारखानों के लिए माहोल बनाया जा रहा है, अहम ये भी है कि यूपी में आज शिर्फ पांच साल की योजना नहीं बन रही, बलकि इस दसक की जरुरतों को ध्यान में रखते हुए, वह भव साली उत्तर प्रदेश के निर्मान के लिए, इन्फरास्ट्रक्चर बनाया जा रहा है, पूर्वी और पस्चमी, डेडिकेटेड फ्रेट कोरिडोर से, उत्तर प्रदेश को पूर्वी समुद्रितरट, और पस्चिमी समुद्री तरट से जोडने के पीछे यही सोच है माल गाड़ियों के लिए बने इन विशेश रास्तों से यूपी के किसानों की उपच और फैक्टरियों में बना सामान दुनिया के बाजारों तक पहुँच पाएगा इसका लाब भी हमारे किसानों, हमारे व्यापारी, हमारे कारवारी ऐसे हर छोटे मोटे साथ्यों को होने वाला है भाई और बेनों आज इस कारकम में मैं यूपी के लोगों की कोरोना वैक्सिनेशन के लिए बहतरिन काम करने पर भी प्रसंसा करना चाहता हूँ यूपी ने 14 करोर करोनाटी के लगा कर अपने राज्य को देशी नहीं बलकि दुनिया में अगरणी भुमिका में खड़ा किया है दुनिया के अनेक देशों की तो इतनी कुल आबादी तक नहीं है साथियो मैं यूपी के लोगों की इस बात के लिए भी सराना करूंगा कि उसने भारत में बनी वैक्षिन के खिलाब किसी भी राजनितिक अपपरचार को टिकने नहीं दिया यहां के लोगों के स्वास्त से उनके जीवन से खिलवार की इस साजिस को यूपी के लोगों ने परास्त कर दिया है और मैं यह भी कहूंगा यूपी की जन्ता इन्हें इसी तरह आगे भी परास्त करती रहेगी बाई और बेहनों यूपी के चव तरफा विकात के लिए हमारी सरकार दिन रात मेहनत कर रही है कनेक्टिविटी के साथ ही यूपी में बुनियादी सुविताओं को भी सर्वोच्च प्रात्विक्ता दी जा रही है इसका सबसे अधिक लाब हमारी बेहनों को हुआ है नारी शक्ति को हुआ है गरीब बेहनों को जब उनका अपना पक्का घर मिल रहा है उनके नाम से मिल रहा है तो उनको पहचान के साथ साथ गर्मी बर्साथ सर्दी ऐसी अनेक परेलसानियों से भी मुक्ति मिल रही है बिजली और गैस कनेक्सन के अभाव में भी सबसे अधिक परेशानी माता और बेहनों को होती थी सभाग्या और उजवला से मिली मुफत बिजली और गैस कनेक्सन से परेशानी भी दूर हो गई है टॉलेट के अभाव में गर और स्कूल दोनों जगा सबसे अधिक परेशानी हमारी बेहन और हमारी बेटियों को होती थी अब इज़द गर बनने से गर भी सुख है और बेटियों को भी अब स्कूल में बिना किसी हिचक के पढ़ाई का रास्ता मिला है पीने के पानी की परेशानी में तो ना जाने माता और बेहनों को कितनी पीडिया गुजर गई आज जाकर हर गर जल पहुँचाया जा रहा है पाइप से पानी पहुँच रहा है सिर्फ दो साल में ही यूपी सरकार ने करीब करीब 30 लाख ग्रामिन परिवारों को नल से जल पहुँचा दिया है और इस वर्ष लाखों बेहनों को अपने घर पर ही शुद्ध पेजल देने के लिए डबल इंजीन की सरकार पुरी तरह से प्रतिबद्ध है बाई और बेहनों स्वास्त सुविदाओं के अभाव में भी अगर सब से अधित परेशानी किसी को होती थी तो वो भी हमारी माता और बेहनों को ही होती थी बच्चे से लेकर पुरे परिवार के स्वास्त की जिन्ता खर्च की जिन्ता ऐसी होती थी को अपना इलाज कराने तक से बचती थी लेकिन आयुश्मान बारती हो जना नए अस्पतालों मेडिकल कॉलेजों जैसे सुविदाओं से हमारी बेहन बेटियों को बहुत बड़ी राहत मिली है साथियों डबल इंजिन की सरकार के जब ऐसे डबल लाम मिलते है तो उन लोगों का मैं देख रहा हूँ आपा खो रहे हैं क्या क्या बोले जा रहे हैं उनका बिचली तोना बहुत स्वाबाविक है जो अपने समय में असफल रहे वो योगी ची की सफलता भी नहीं देख पा रहे हैं जो सफलता देख नहीं पा रहे हैं वो सफलता पचा कैसे पाएंगे बाई ओ बैनों इनके सोर से दोर सेवा भाव से राष्ट निर्मान में जुटे रहना यही हमारा कर्म है यही हमारी कर्म गंगा है और हम इस कर्म गंगा को ले करके सुजलाम सुभलाम का वातावन बनाते रहेंगे मुझे भी स्वास है आपका प्यार आपका आशिरवार हम सब को ऐसे ही मिलता रहेगा एक बार फिर पुर्वान चल एस्प्रेस वे की आप सब को बहुत बहुत बदाई मेरे साथ बोलिये पूरी ताकत से बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद प्रधार मंत्री नरेंदर मोदी ने लोकारपड किया पूर्वान चल एक्सप्रेस वे का और उसके साथ ही आर्थिक और सामरिक शक्तिक इस तरीके से भारत की बढ़ती है इस एक्सप्रेस वे के जरिये उसका जिक्र कर रहे हैं मुख्यमंत्री योगी आदेतनाथ बीजेपी उत्तरप्रदेश के अध्यक्ष स्वतंद्र देव सिंग राज जिपाल सब मौजूद हैं समय मंच पर और अब इंतजार होना है उन विमानों का उन लडाकों विमानों का जो एक्सप्रेस वे के उपर अब से कुछ देर में नजर आएंगे